देखिए, संविधान की अनुच्छेद 309 के तहत तो सरकारें कर्मचारियों को नियुक्त करती हैं और 300 जो 11 है उसके तहत डिसमिसल का भी प्रावधान है। और अगर सरकार को ऐसा लगता है कि किसी भी रिक्रूटमेंट में एक बड़े स्तर पर बड़ी धांधली हुई है तो बिल्कुल सरकार के पास ये पूरा अधिकार है। जब अधिकार नियुक्त करने का है तो हटाने का भी अधिकार सरकार के पास है। बिल्कुल जो राजस्थान सरकार है वो इस भर्ती को रद्द कर सकती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ कि सरकार में जो सरकार के जो अंग हैं जो इसमें फंक्शनिंग कर रहे हैं, उनकी जो रिपोर्ट्स होंगी उस रिपोर्ट के बेसिस पे ये भर्ती रद्द हो सकती है। जो सर, राजस्थान सरकार की जो वो है कैबिनेट, उसमें ये फैसला लिया जा सकता है। इस फैसले का अनुमोदन माननीय राज्यपाल महोदय द्वारा किया जाएगा और ये भर्ती रद्द हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है।
अगर भर्ती रद्द होती है तो जो मेहनत करने वाले कैंडिडेट इस भर्ती परीक्षा में लगे हैं, अगर वो हाई कोर्ट जाते हैं तो उनको कोई राहत मिलती है?
देखिए, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि इन आठ सौ सत्तावन में से कई कैंडिडेट्स होंगे जो मेहनत करके अपनी मेहनत से पास हुए हैं, पर जब जब गेहूं को पीसा जाता है तो घुन पिसता है, उनकी गलती नहीं है, पर जब रिक्रूटमेंट पे ही एक बड़ा प्रश्न चिन्ह लग गया है और बड़ी धांधली का प्रश्न चिन्ह लग गया है, तो पब्लिक एट लार्ज के लिए जो पूरा राज्य है उसके लिए जो सब इंस्पेक्टर चुन के आएंगे, हर पुलिस स्टेशन में वो नियुक्त होंगे, एक पुलिस स्टेशन का वो अधिकारी होता है, तो उस पे पब्लिक का विश्वास करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उस विश्वास को बनाए रख, रखने के लिए जो ईमानदार कैंडिडेट्स हैं उनको सफ़र करना पड़ सकता है, क्योंकि पब्लिक का विश्वास एक रिक्रूटमेंट पे होना, पब्लिक रिक्रूटमेंट पे होना बहुत ज़रूरी है। देखिए, इन जनरल आचार संहिता में जो model code of conduct elections के टाइम लगता है, उसमें कोई भी ऐसी एक्टिविटी नहीं होती है जिससे वोटर्स अफेक्ट हों। किसी भी परीक्षा का परिणाम जारी होना ये दिखाता है कि सरकार कुछ, कुछ इनिशिएटिव ले रही है, इसीलिए आचार संहिता के दौरान परीक्षाओं के परिणाम रोके जाते हैं। पर हाँ, अगर ज़रूरी है और परिणाम निकालना की अगर आवश्यकता है तो जो चुनाव आयोग है उनसे इजाज़त लेके आरपीएससी और जो कर्मचारी चयन आयोग है वो परिणाम निकाल भी सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है।